नमस्कार दोस्तों, आज का टॉपिक भारतीय साक्ष्य अधिनियम 2023 से है, जिसके अंतर्गत इम्पोर्टेंट MCQ है, जो आने वाले लॉ पेपर के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट हो सकती है। तो समय को व्यर्थ न करते हुए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। प्रश्न वन है, भारतीय साक्ष्य अधिनियम 2023 की निम्नलिखित में से कौन सी धारा में हस्तलेख और हस्ताक्षर के बारे में राय को सुसंगत एवं मान्य किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा Section 41 वन, धारा इकतालीस एक। प्रश्न दो है, भारतीय साक्ष्य अधिनियम 2023 की धारा 23 निम्नलिखित से संबंधित है। इसका आंसर हो जाएगा सी, पुलिस अधिकारी के समक्ष अपराध स्वीकार करने से। प्रश्न तीन है, भारतीय साक्ष्य अधिनियम 2023 की निम्नलिखित में से किस धारा में कानून द्वारा अपेक्षित दस्तावेज के निष्पादन का प्रमाण साबित किया जाना चाहिए? इसका आंसर हो जाएगा Section 67 धारा सड़सठ। प्रश्न चार है, भारतीय साक्ष्य अधिनियम 2023 की निम्नलिखित में से कौन सी धारा इलेक्ट्रॉनिक अभिलेखों के इतिहास का वर्णन करती है? तो इसका आंसर हो जाएगा Section 63 धारा तिरसठ। प्रश्न पाँच है, भारतीय साक्ष्य अधिनियम 2023 की निम्नलिखित में से कौन सी धारा द्वितीयक साक्ष्य से संबंधित है? तो इसका आंसर हो जाएगा Section 58 धारा अंठावन। प्रश्न छह है, भारतीय साक्ष्य अधिनियम 2023 की धारा एक सौ उनचालीस निम्नलिखित से संबंधित है। तो इसका आंसर हो जाएगा Number of Witnesses, गवाहों की संख्या से। प्रश्न सात है, भारतीय साक्ष्य अधिनियम 2023 की निम्नलिखित में से कौन सी धारा न्यायाधीश और मजिस्ट्रेट के बारे में वर्णन करती है? तो इसका आंसर हो जाएगा Section 127 धारा 127।
प्रश्न आठ है, भारतीय साक्ष्य अधिनियम 2023 की कौन सी धारा कहती है कि मौखिक साक्ष्य प्रत्यक्ष होना चाहिए? तो इसका आंसर हो जाएगा Section 55 धारा 55। प्रश्न नौ है, भारतीय साक्ष्य अधिनियम 2023 के अनुसार कौन सी धारा डिजिटल हस्ताक्षर के सत्यापन के बारे में सबूत से संबंधित है? तो इसका आंसर हो जाएगा Section 73 धारा तिहत्तर। प्रश्न दस है, भारतीय साक्ष्य अधिनियम 2023 की धारा 133 निम्नलिखित से संबंधित है। तो इसका आंसर हो जाएगा स्वैच्छिक साक्ष्य द्वारा छूट ना दिए जाने वाले विशेषाधिकार से।